इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Natture Zone Spirulina 700 milligram tablet स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली को बनाए रखने के लिए आवश्यक विटामिन और खनिजों से भरपूर है। यह विटामिन ई, सी और बी एक, बी दो, बी तीन, बी छः और ओमेगा तीन और नौ का एक समृद्ध स्रोत है। शोध से पता चलता है कि स्पिरुलिना सफ़ेद रक्त कोशिकाओं और एंटीबॉडी के उत्पादन को भी बढ़ाता है, जो शरीर में वायरस और बैक्टीरिया का प्रबंधन करता है। इसमें कॉपर, आयरन, मैग्नीशियम, पोटेशियम और मैंगनीज की अच्छी मात्रा होती है और लगभग हर दूसरे पोषक तत्व की थोड़ी मात्रा होती है जिसकी आपको आवश्यकता होती है। स्पिरुलिना में प्रोटीन की गुणवत्ता बेहतरीन मानी जाती है। ये सभी आवश्यक अमीनो एसिड देता है जिसकी आपको आवश्यकता होती है। स्पाइरुलिना में फाइकोसाइनिन मुख्य सक्रिय यौगिक है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्पिरुलिना ट्राइग्लिसराइड्स और खराब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकता है और साथ ही साथ अच्छा एचडीएल कोलेस्ट्रॉल बढ़ा सकता है। दो, स्पिरुलिना में कैंसर रोधी गुण हो सकते हैं और ओएसएमएफ नामक एक प्रकार के पूर्व कैंसर वाले मुंह के घाव के खिलाफ विशेष रूप से प्रभावी दिखाई देते हैं। तीन, स्पिरुलिना निम्न रक्तचाप के स्तर को जन्म दे सकता है। चार, स्पिरुलिना की खुराक एलर्जिक राइनाइटिस के खिलाफ बहुत प्रभावी है, विभिन्न लक्षणों को कम करती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।